भारतीय जनता पार्टी के लीडरों का काम अब भविष्यवाणी करना रह गया है। आप इस तरह की बयानबाजी कैसे कर सकते हैं? आप होते हैं कौन भाई? क्या आप इतने अहंकार में जी रहे हैं कि सारी पॉलिटिकल पार्टियों की बर्बादी की कामना करने लगे हैं आप? नहीं, हमारी विचारधारा जब तक दुनिया है तब तक रहेगी। कौन इसके साथ खड़ा होता है, कौन नहीं होता है, इसकी कोई गारंटी नहीं ले सकता।
नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं वसीम खान। देखिए, बिहार की राजनीति का पारा लगातार बढ़ता जा रहा है। अब तो सियासी गलियारों में भविष्यवाणी भी होने लगे। सुशील कुमार मोदी, देखिए, बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं, स्पष्ट रूप से कहते नजर आ रहे हैं कि छः महीने में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार मुख्यमंत्री नहीं रहेंगे, इस्तीफा देना पड़ेगा और जेडीयू बर्बाद हो जाएगी। हमारे साथ जेडीयू के कद्दावर नेता MLC Khalid Anwar साहब हैं, इनसे बात करेंगे। छः महीना और जेडीयू बर्बाद।
भारतीय जनता पार्टी के लीडरों का काम अब भविष्यवाणी करना रह गया है। वो इतने राजनीति एतबार से ऐसी गंदी हरकत करने लगे हैं कि न तो बिहार के लोग न भारत के लोग इनको पसंद करते हैं। ये किसी नेता के बारे में, किसी पॉलिटिकल पार्टी के बारे में आप इस तरह की बयानबाजी कैसे कर सकते हैं? आप होते हैं कौन भाई? आपने क्या समझ रखा है अपने आप को? क्या आप इतने अहंकार में जी रहे हैं कि सारी पॉलिटिकल पार्टियों की बर्बादी की कामना करने लगे हैं आप? आप पॉलिटिकल पार्टियों को नहीं बर्बाद करना चाहते हैं, आप देश को, देश के लोकतंत्र को और देश की संस्कृति को बर्बाद करना चाहते हैं।
उनका, उनका मानना है कि जेडीयू कई गुटों में बट गई है और मुख्यमंत्री जितना भी कोशिश कर ले वो सफल नहीं हो पाएंगे जेडीयू को एकजुट करने में।
इसका मतलब बिल्कुल राजनीति में है लेकिन पॉलिटिकल साइंस का ज्ञान नहीं उनको। पार्टी विद इन पार्टी पार्टियों को मजबूत करती है या कमजोर करती है? जिस पार्टी में जितना ग्रुप होता है वो पार्टी उतनी ही ज्यादा मजबूत होती है। पढ़ ले जा करके, ज्ञान ले।
जेडीयू में ग्रुप है।
ऐसे किस पार्टी में ग्रुप नहीं है? कौन ऐसी पार्टी है जिसमें ग्रुप नहीं, फिर वो पार्टी नहीं हो सकती। ये सब गलत बातें हैं। जनता दल यूनाइटेड नीतीश कुमार के साथ कल भी था, आज भी है और आगे भी रहेगा। बिहार की जनता नीतीश कुमार के साथ कल भी थी, आगे भी रहेगी और नीतीश कुमार जी इंडिया ब्लॉक को लेकर के आगे बढ़ेंगे। पूरे देश में रैलियां होंगी। भारतीय जनता पार्टी को जाना पड़ेगा, उनके दिन गिने चुने रह गए।
जीतन राम मांझी जो कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के पुराने साथी रहे हैं, कभी एक साथ भी थे, मुख्यमंत्री के पद पर भी रहे, अब उनका दिल कह रहा है कि बहुत जल्द मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पलटी मार देंगे।
देखिए, जितिन, जीतन राम मांझी जी माननीय पूर्व मुख्यमंत्री हैं और मुझे लगता है कि कम लोग ऐसे होंगे जिनको नीतीश कुमार ने इतनी बुलंदियों पर पहुंचाया, अपनी कुर्सी छोड़ करके उनको बैठाया।
इसके बावजूद जीतन राम मांझी जी ने जो हरकतें की, जिस तरह से उन्होंने सत्ता को इधर से उधर करने की कोशिश की, उसके बाद जब बिहार की जनता का एतबार उनसे उठ गया, न सिर्फ नीतीश कुमार का बल्कि बिहार की पूरी जनता का एतबार उठ गया है। और वो इतने ज़्यादा माने डगड़ा के बैगन हो जाएंगे, मुझे नहीं अंदाज़ा था। जीतन राम मांझी जी को ये समझना चाहिए कि नीतीश कुमार जी वही फैसला करते हैं जो बिहार के हक में होता है और देश के हक में होता है, राष्ट्र के लिए सोचते हैं। और आज के दिन राष्ट्र के लिए ज़रूरी यह है कि भारतीय जनता पार्टी की नीतियों से देश को, जनता को, किसानों को, नौजवानों को मुक्ति मिले और उसके लिए नीतीश कुमार काम करेंगे।
पर, पर कयास तो ये भी लगाया जा रहा है कि दो दिल मिल रहे हैं मगर चुपके चुपके, यानी पुराने साथी के साथ बातें तो चल ही रही है अंदर खेमे में।
ये भारतीय जनता पार्टी की जो प्रोपेगेंडा मशीन है और उस मशीन से कब क्या निकलेगा, किसके कैरेक्टर को उछाल दिया जाएगा, किसके स्वास्थ्य के बारे में अफवाह फैला दी जाएगी और किस अलायंस के बारे में लोगों को भरमाने की कोशिश की जाएगी, ये लोग समझने लगे हैं।
हम्म।
आप अपनी मशीनों का इस्तेमाल कीजिए जनता को गुमराह करने के लिए, लेकिन अब जनता गुमराह नहीं होने वाली है। ये इसमें कोई सच्चाई नहीं है कि क्या दो दिल मिल रहे हैं। नीतीश कुमार की शख्सियत है, व्यक्तित्व है कि उनको सभी पॉलिटिकल पार्टियां चाहती हैं कि आ जाएं मेरे पास, लेकिन नीतीश कुमार राष्ट्र के लिए, जनता के लिए और देश के लिए इंडिया ब्लॉक को उन्होंने बनाया है और उसी में रहेंगे, उसी को मजबूत करेंगे।
यानी चाचा भतीजे का हाथ नहीं छोड़ने वाले चौबीस तक।
ये बात चाचा भतीजे की नहीं है, ये बात तेरह करोड़ बिहारियों की है, ये बात 130 करोड़ भारत के लोगों की है कि उनका भविष्य क्या होगा।
हम्म। हम्म।
ये किसी के परिवार को आगे बढ़ाने की बात नहीं है, किसी पॉलिटिकल पार्टी को मजबूत करने की बात नहीं है। ये बात ये है कि देश के नौजवानों का भविष्य क्या होगा, किसानों का भविष्य क्या होगा, महिलाओं का भविष्य क्या होगा, क्या देश चंद पूंजीपतियों के हाथ का खिलौना बन जाएगा, क्या वहां जाकर के इसको देश को किसी के यहाँ गिरवी रख दिया जाएगा, संविधान बचेगा या नहीं बचेगा, आरक्षण बचेगा या नहीं बचेगा, क्या देश पे ऊंची मानसिकता के लोग ही राज करेंगे, क्या बैकवर्डों को, पिछड़ों को, अति पिछड़ों को, दलितों को उनका हक मिलेगा नहीं मिलेगा, ये तय होना है 2024 के इलेक्शन।
चौबीस तक का ये साथ है या पच्चीस में भी साथ रहना है?
नहीं, हमारी विचारधारा जब तक दुनिया है तब तक रहेगी। कौन इसके साथ खड़ा होता है कौन नहीं होता है इसकी कोई गारंटी नहीं ले सकता।
हम्म।
हम अपनी विचारधारा के साथ चलेंगे और जो लोग भी हमारे साथ हैं हम उनका पूरा सम्मान करते हैं और आगे भी करते रहेंगे।
राजद पर विश्वास है कि आप लोग जिस तरीके से आप करें, हम लोगों के विचारधाराओं के साथ जो भी खड़ी रहेगी हम खड़े रहेंगे, तो लग रहा है कि राजद जो है वो पच्चीस तक एकदम साथ साथ खड़ी रहेगी।
देखिए, राष्ट्रीय जनता दल एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी है जिसके बारे में कहा जाता है कि बेज़बानों को ज़बान दी इस पार्टी ने, और लालू यादव उसके मुखिया, चाहे उनके ऊपर जितना अत्याचार हुआ, उन्होंने पिछड़ों की बात की, उन्होंने दलितों की बात की, उन्होंने समाज के दबे कुचले लोगों को जगाया। आज नीतीश कुमार जी और लालू प्रसाद यादव विचारधारा की वजह से साथ साथ हैं। वो जानते हैं कि जब तक इनको उठाया नहीं जाएगा हम आगे, ये देश और ये प्रदेश आगे नहीं बढ़ेगा। तो देखिए, पॉलिटिक्स भरोसे की चीज़ नहीं होती, पॉलिटिक्स बरतने की चीज़ होती है।
पर कई बार विचारधाराएं जो हैं वो अलग भी हुई हैं, साथ आए हैं आप लोग और पिछड़े भी हैं।
नहीं, होता है, हुआ है।
हम्म।
और मुझे लगता है कि तेजस्वी यादव जी के अंदर जो मैच्योरिटी लेवल हुआ है, जिस तरह से उन्होंने समझदारी उनके अंदर पैदा हुई है और जितना डीपली चीज़ों को वो ले रहे हैं और बहुत संभल के चलना और एक एक चीज़ को जांचना, परखना, आगे बढ़ना, ये तेजस्वी यादव जी का कद बहुत ऊंचा होता जा रहा है। और मुझे लगता है कि नीतीश कुमार जी के साथ वो काम करेंगे तो बड़े लीडर होंगे और इसको तेजस्वी यादव जी भी समझ रहे हैं, देश के लोग भी समझ रहे हैं, बिहार के लोग भी समझ रहे हैं।
तो आपने सुना Khalid Anwar जी को। खैर, इस वीडियो में इतना ही। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।